हे गाइस, मैं हूं Suraj Kanyal और स्वागत करता हूं आपका Hi Tech Bharat इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों WPS Office application के अंदर आप अपने जो है पीपीटी में टेक्स्ट को अंडरलाइन कैसे लगा सकते हैं, वही चीज़ आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। जहाँ पर WPS Office App जो है ओपन करते हैं, यहाँ पर आपको प्लस के ऑप्शन पर टैप करना है और ये जो पीपीटी का ऑप्शन दिखता है उसके ऊपर टैप करेंगे। यहाँ पर हम जो है ब्लैंक पीपीटी क्रिएट कर लेंगे, टेक्स्ट यहाँ पर हम लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पर लिखते हैं इंट्रोडक्शन, ठीक है, इंट्रोडक्शन लिखा। अब इस टेक्स्ट को जो है हम क्या करेंगे, अंडरलाइन देंगे। अंडरलाइन देने के लिए आपको क्या करना है, अंडरलाइन देने के लिए आपको यहाँ पर एक सेकेंड, यहाँ पर आपको इसके ऊपर डबल टैप करना है। टेक्स्ट के ऊपर डबल टैप करने के बाद यहाँ पर आपको इसके ऊपर टैप करना होगा। यहाँ पर आपको यू का ऑप्शन दिखता है, दिखाई देता है, उसके ऊपर टैप करेंगे और अभी आप देख सकते हैं आपके टेक्स्ट पर जो है अंडरलाइन आ चुका है और इसे आप जो है एडजस्ट करके बराबर से लगा भी सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने टेक्स्ट को जो है अंडरलाइन दे सकते हैं अपने इस एप्लीकेशन के अंदर, जिसका नाम है, क्या नाम है, WPS Office। Video अच्छी लगे वीडियो को ज़रूर लाइक करेगा, नहीं तो चैनल को SUBSCRIBE करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।